आजादी वच्छाओं न्यूस चैनल में सभी दर्शकों का सौगत है श्रदालू बपा को खुशी खुशी विदा करते हैं और अगले साल फिर आने को कहते हैं माना जाता है कि बगवान गनेश अपने साथ भक्तों के दुखों को लेकर जाते हैं और उनके जीवन को खुशाली से बर देते हैं लेकिन आज 16 सप्टेंबर 2024 को सोलापूर शहर सिदेशवर मंदिर के तालाब में गनपदी जी की मूर्ती का विसरजन करने आए नन्ने बच्चे के आखों से आसों ही निकला आए जैसे ही पूजा कर भगवान गनेश की मूर्ती को विसरजित किया गया तो उस बच्चे से रहा नहीं गया और वे रोने लग गया जहां उसके परिवार वाले उसे समझा बुजा कर ले गए